अगला मामला दोस्तों हमारे पास यहाँ पर वो है, और वो है आपका पीएम साहब ने क्या कहा, सुनिएगा आराम से। मौका था दोस्तों सेंट्रल स्टेट साइंस कॉन्क्लेव का, साइंस कॉन्क्लेव। जी हाँ दोस्तों, इसका आयोजन किया गया अहमदाबाद गुजरात में साइंस कॉन्क्लेव का, सेंट्रल स्टेट साइंस कॉन्क्लेव, यानी केंद्र और राज्य के प्रतिनिधि बैठें और साइंस पर चर्चा करें, साइंस कैसे आगे बढ़े, रिसर्च आगे बढ़े। अहमदाबाद गुजरात में हुआ दोस्तों समिट, दो दिन चला ये, कोई समस्या नहीं है। इंपॉर्टेंट बात क्या है दोस्तों, इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर यह है कि पीएम साहब ने जो कहा, तीन चार बातें कही हैं पीएम साहब ने, ध्यान सुनिएगा, बहुत काम की हैं आपके लिए। क्या कहा पीएम साहब ने इस मीटिंग में दोस्तों? पहली बात उन्होंने कही हमारे हमारे वैज्ञानिकों के लिए, भारतीय वैज्ञानिकों के बारे में। उन्होंने कहा भारतीय वैज्ञानिकों को उतना सम्मान, उतना हम लोग सेलिब्रेट नहीं करते जितना कि बाकी लोगों करते हैं अपने यहाँ। तो हमारे वैज्ञानिकों का हम लोगों ने सम्मान, उतना सेलिब्रेशन, उतना हमने उनका उत्साह नहीं बढ़ाया इतना कि हम बाकी फील्ड में बढ़ाते हैं। उन्होंने कहा कि हमारे भारत में वैज्ञानिकों को सेलिब्रेट ढंग से नहीं किया जाता, Indian scientist were not celebrated, पर्याप्त रूप से नहीं किया गया दोस्तों। उनका कहना था हमने नोबेल पुरस्कार जीते हमारे वैज्ञानिकों ने, लाइक सी वी रमन, हम बात करें चंद्रशेखर की बात करें, सत्येंद्रनाथ बोस की बात करें, मेघनाद साहा की बात करें, इन्होंने दुनिया में हमारा नाम बढ़ाया, लेकिन इनके नाम को भारत में लोग याद भी नहीं करते हैं, इनके नाम को हम लोग सेलिब्रेट नहीं करते हैं। जी हाँ, तो ये बात बिल्कुल सही है। इनका मानना है कि पिछले कई सालों से, कई दशकों से हमने भारत में वैज्ञानिकों का सेलिब्रेट करना छोड़ दिया, इनके नाम को सेलिब्रेट करना छोड़ दिया। तो निश्चित तौर पर हमें काम करना चाहिए, अपने वैज्ञानिकों की प्रतिभा का, अपने वैज्ञानिकों के द्वारा किए गए कार्यों का हमें सम्मान करना चाहिए, उसका उत्साहवर्धन करना चाहिए। आगे बढ़ें दोस्तों। इसके अलावा पीएम साहब ने दूसरी बात कही कि हमने जो साइंटिफिक अचीवमेंट हासिल किए हैं, हमने जो वैज्ञानिक चमत्कार, वैज्ञानिक हमने जो उपलब्धियां हासिल की हैं, उन्हें हमें याद करना चाहिए। जैसे विरासत होती है हमारी, हमारी हेरिटेज होती है, हमारे स्वतंत्रता सेनानी होते हैं, उन्हें हम याद करते हैं। जैसे वैज्ञानिक और उनके द्वारा किए गए वैज्ञानिक अनुसंधान को हमें याद करना चाहिए, उन्हें सेलिब्रेट करना चाहिए, उनको उनके अचीवमेंट पर, उपलब्धियों पर हमें गर्व होना चाहिए। तो हमें आवश्यकता क्या है दोस्तों, जो छोटे अनुसंधान किए हैं, बड़े अनुसंधान किए हैं भारतीय वैज्ञानिकों ने, हमें इस पर उत्साहवर्धन, हमें इस पर उपलब्धि पर अपनी गर्व होना चाहिए। ये उन्होंने कहा कि हर भारतीय को अपने वैज्ञानिकों की उपलब्धियों पर गर्व हो। अच्छी बात है सर। तीसरी बात जो पीएम साहब ने कही कि 2014 के बाद से, उन्होंने कहा सिंस 2014, 2014 के बाद से भारत में लगातार निवेश बढ़ रहा है आर एंड डी सेक्टर में। आर एंड डी सेक्टर में लगातार निवेश बढ़ रहा है, ये कहना है भारतीय प्रधानमंत्री का दोस्तों, कि भारत के प्रधानमंत्री कहना है कि आर एंड डी सेक्टर में लगातार निवेश बढ़ रहा है। अच्छी बात है, निवेश बढ़ रहा है। भारत ने ग्लोबल रैंक अच्छी हासिल की है। हम वैज्ञानिक उपलब्धियों में ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में 81 पोजीशन पे थे आज से पाँच साल पहले 2015 में दोस्तों, और आज हमारी रैंक आ चुकी है 46 जी हाँ तो 2021 तक आते आते हम लोग 46 रैंक पर आ चुके हैं 81 से बेहतर होते हुए, यानी ग्लोबल इनोवेशन में हमारे नवाचार हो रहा है, हमारे इनोवेशन हो रहा है, ये कहना है भारतीय विज्ञान प्रधानमंत्री का सर यहाँ पर, ये बात भी ठीक है सर। इसके अलावा उन्होंने कहा कि आ, हमारे यहाँ लगातार पेटेंट फ़ाइल हो रहे हैं, हम लोग दुनिया में पेटेंट फ़ाइल कर रहे हैं, स्टार्टअप खोल रहे हैं, काफ़ी अच्छा नाम है हमारा। उन्होंने कहा कुल मिला के हम लोग बेहतर काम कर रहे हैं दुनिया में, बस हमें क्या करना है, हमें वैज्ञानिकों की उपलब्धियों को याद करें, अपने वैज्ञानिकों को याद करें, उनकी उपलब्धियों पर गर्व करें और कुल मिला के निवेश को बढ़ावा दें, अल्टीमेटली साइंस टेक को बढ़ावा दें। एक बात उन्होंने कही जो बहुत काम की है मेरे लिए, सुन ली। चौथी बात जो उन्होंने कही अपनी स्पीच में, चौथी बात क्या कही उन्होंने दोस्तों, चौथी बात उन्होंने ये कही कि यार जो लोकल समस्याएँ होती हैं, अब बाढ़ आ रही है किसी इलाके में, फ्लड या सूखा पड़ रहा है या कोई वायरस फैल रहा है छोटे इलाके में या कुछ और महामारी फैल रही है छोटे मोटे इलाके में, तो इसके लिए लोकल प्रॉब्लम्स के लिए यहाँ की जो राज्य सरकारें हैं ना, उन्हें थोड़ा इनोवेटिव होना होगा, उन्हें समाधान ढूंढना होगा, उन्हें नवाचार को बढ़ावा देना होगा। जी हाँ, तो लोकल समस्याओं का हल के लिए राज्य सरकारों को हल निकालना होगा, राज्य सरकारों को सॉल्यूशन निकालना होगा। ये कहना है हमारे भारतीय प्रधानमंत्री का दोस्तों। अच्छी बात है, सुन के अच्छा लगा। लोकल समस्याओं को राज्य काम करें, आ, Scientist को याद करें, उनकी वैज्ञानिक उपलब्धियों को याद करें और निवेश को हमने बढ़ाया ही है। ये पीएम साहब ने कहा अपनी बात पे दोस्तों यहाँ पर। आइए रहा, ये पीएम साहब ने कहा, लेकिन थोड़ा सा एक एनालिसिस कर दूं छोटा सा आपके लिए दोस्तों, डेटा वाइज में थोड़ा बात कर दूं आपके साथ। डेटा मेरे पास कुछ है, डेटा क्या आपकी स्क्रीन पर दोस्तों, कि भारत कितना खर्च करता है जीडीपी का, बाकी देश कितना खर्च करते हैं। पीएम साहब ने कहा निवेश बढ़ा है। पीएम साहब ने कहा सर निवेश बढ़ा है पिछले कुछ सालों में। कितना बढ़ा है निवेश दोस्तों, कितना बढ़ा है निवेश, कितना निवेश हो रहा है, थोड़ा रेड कलर कर लेता हूं, देखिएगा आपको अच्छा से यहाँ पर। ये अमेरिका में जीडीपी का 2.8 परसेंट खर्च होता है जीडीपी का, ठीक है, कितना खर्च करता है 2.8 परसेंट, अच्छी बात है। इसराइल करता है जीडीपी का लगभग 4.3 परसेंट, चीन करता है 2 परसेंट, हम करते हैं लगभग 0.8 परसेंट। तो भारत में निवेश बढ़ा होगा, भारत में निवेश बढ़ा है। इन पॉइंट बात क्या है दोस्तों, समस्या यही है हमारे यहाँ, निवेश तो बढ़ेगा ही ना यार, 10-20 साल निवेश तो बढ़ेगा ही। एक आंकड़ा और देखिए आपको दिखाता हूं दोस्तों मैं यहाँ पर, निवेश क्या है। आज से 2004-5 की बात करें, 20 साल पहले हमारा कुल निवेश था 24,000 करोड़ रुपए का, 24,000 करोड़ निवेश करते थे आर एन डी पर हम लोग। 12-13 में हमने निवेश कितना किया, लगभग 73 करोड़, यानी 10 सालों में कितना बढ़ गया, 3 गुना हो गया। 2017 की बात करें कितना कर रहे हैं हम लोग, एक लाख चार हजार करोड़। तो निवेश तो बढ़ रहा है, 24 से एक लाख चार हजार हो गया, एक लाख दस हजार करोड़ पे भी आ चुके हैं दोस्तों हम लोग यहाँ पर। निवेश तो बढ़ रहा है, लेकिन क्या निवेश जीडीपी के अनुपात में बढ़ रहा है? तब भी जीडीपी का 0.7 खर्च करते थे, 0.7 करते थे, 0.6 करते थे, 0.7 करते थे और अब 0.8 करते हैं। तो बढ़ा कहाँ निवेश, जीडीपी के अनुपात में कहाँ बढ़ा? इजराइल 4% पे, अमेरिका 2% पे, हमारा निवेश क्या है? कुछ नहीं दोस्तों, वहां पर हमारा निवेश तो ना के बराबर है।
ठीक है, तो ये एक इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों, हमारा निवेश नहीं बढ़ा है, हमारा निवेश उतना ही इतना पहले चल रहा था, तो इस पर हमको ध्यान देने की आवश्यकता है। एक और समझिएगा, भारत में निजी निवेश काफ़ी कम है, प्राइवेट इन्वेस्टमेंट काफ़ी कम है दुनिया के बाकी देशों के मुकाबले। ये चार्ट देख समझ में आता है कलरफुल देखकर। आपके टोटल जो खर्च करते हैं आप साइंस टेक पर, उसका के आधा कौन करता है? भारत सरकार, government करती है इतना। लाल वाला पार्ट government का है, नीला वाला पार्ट बिजनेस या प्राइवेट का है, बिजनेस करते हैं लगभग, तो आधा भाग हमारा प्राइवेट करता है और कुछ भाग टोटल छोटा सुपर भाग दोस्तों हमारी यूनिवर्सिटीज़ करती हैं। यूनिवर्सिटी बहुत छोटा हिस्सा करती है कुल साइंस टेक के खर्च का। वहीं आप चलिए मेरे संग चाइना में, चाइना में सरकार बहुत कम करती है, बिजनेस बहुत ज़्यादा करते हैं और यूनिवर्सिटी थोड़ा बहुत करती है। जर्मनी चलिए, सरकार कम करती है, निजी क्षेत्र ज़्यादा करता है और यूनिवर्सिटी काफ़ी ज़्यादा करती है। आप बोलता समझ में आएगा। वहाँ पर जो कह रहे हैं ना आप स्टेट लोकल समस्याओं को हल करें, तो वहाँ पर यूनिवर्सिटी इतना खर्च करती है लोकल समस्याओं को हल करने के लिए। तो जर्मनी का R N D model काफ़ी अच्छा है इसलिए। या बाकी देश आप देखें, यूएसए की बात करें, यूनिवर्सिटी खर्च करती हैं, जापान की बात करें खर्च करती हैं, कंपेयर करें हमारी यूनिवर्सिटी कितना कम खर्च करती है दोस्तों। ये बात मेरी पहुंच पाई है आप तक? क्या टॉपिक तैयार हो पाएगा? पीएम साहब ने जो कहा अपनी बातों में, जो पीएम साहब ने कहा, क्लियर है बातें आपको मेरी? ठीक है, चलिए। तो पीएम साहब का याद रखिए कॉन्क्लेव, उन्होंने तीन चार पॉइंट का अच्छी बात जो उन्होंने कही, वैज्ञानिकों का हम लोग सम्मान करें, ये बहुत ज़रूरी है देश के लिए। हमने अपने वैज्ञानिकों का सम्मान नहीं किया, हम अपने क्रिकेटर्स का करते हैं, अपने फिल्म कलाकारों का करते हैं, थोड़ा बहुत नेताओं का कर लेते हैं, लेकिन जो रियल अचीवर हैं देश के अंदर, मे बी ब्यूरोक्रेट को सम्मान मिलने लगा है पिछले कुछ समय से ड्यू टू सोशल मीडिया, वो भी वो ब्यूरोक्रेट जो अभी न यंग बंदे हैं, दो चार साल उनको हुआ है, उनको ही सम्मान मिलता है हमारे यहाँ। तो बाकी जो ब्यूरोक्रेट रियल में काम कर रहे हैं फील्ड में, उनको सम्मान अभी भी नहीं मिल रहा है। तो ब्यूरोक्रेट हुए हमारे यहाँ पर, हमारे यहाँ पर अच्छे जस्टिस हुए हमारे यहाँ पर, हमारे यहाँ के Scientist हुए, या वो लोग जो अपनी एजुकेशन के बल पे अच्छा कर रहे हैं, हमारे कंपनीज़ के बहुत सारे सीईओ हो सकते हैं, कुछ जो अच्छा काम कर रहे हैं, हमारे स्टार्टअप को चलाने वाले हो सकते हैं, जो रियल में सम्मान मिलना चाहिए, उन्हें अभी भी सम्मान की कमी है दोस्तों। जी हाँ, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। R and D research and development दोस्तों, R and D research and development पे खर्च, अनुसंधान और विकास पर खर्च, विज्ञान का कितना खर्च हम कर रहे हैं विज्ञान के ऊपर, विज्ञान के अनुसंधान पर कितना खर्च कर रहे हैं दोस्तों, वो देखा जाता है।